Hey guys, my name is Anuradha. Welcome to our channel GK Guidance and Knowledge. Happy morning to all of you. कैसी है मेरी जीके फैमिली? आई होप सभी अच्छे होंगे। अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रखिए। आज है 6 अगस्त, तो चलिए आज के स्पेशल डे के बारे में जानते हैं। आज है हिरोशिमा डे। अगस्त को हिरोशिमा के अंदर न्यूक्लियर अटैक किया गया था और फिर 9 अगस्त को नागासाकी के अंदर डाला गया था ये। और ये दोनों ही प्लेसेस लोकेटेड हैं जापान के अंदर और इनके ऊपर यूएसए के द्वारा न्यूक्लियर अटैक किया गया था। उन दोनों के बीच में वॉर चल रही थी, उस टाइम की बात है ये। उसके बाद में यहाँ पे रेडिएशन फैल गई थी और उसके बहुत ही सारी मैसिव डिस्ट्रक्शन देखने को मिली थी, बहुत लोगों की जान चली गई थी। और उसके बाद जो भी मिलिट्री और नेवी का काम है, जो भी प्रोटेक्शन का काम है, वो सब यूएसए संभाल रहा है इसके बारे में जो जापान से रिलेटेड है। और अगर इसके ऊपर कोई भी आँच आती है इस देश के ऊपर तो हमेशा यूएसए सबसे आगे खड़ा रहता है। और इस और जापान कोई भी मिलिट्री स्पेंडिंग नहीं करता है, उसकी जीडीपी का जितना भी खर्च होता है वो सभी अदर सेक्टर्स के अंदर होता है। डिफेंस सेक्टर में इन्वेस्ट ना करने की वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा एडवांस चीज़ें चलती हैं और हमसे कहीं ज़्यादा एडवांस है टेक्नोलॉजी के अंदर जापान। यहाँ पे जो बम गिराए गए थे, एक का नाम लिटिल बॉय था, दूसरे का नाम आपको बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन, जो कल क्वेश्चन मैंने पूछा था वो था त्रिची कार्बाइन, ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है? ये डेवलप किया गया है defence research and development organisation के द्वारा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री तिरुचिरापल्ली के द्वारा डेवलप किया गया है, जो कि तमिलनाडु के अंदर लोकेटेड है और यहीं से इसे लॉन्च किया गया है। ये हाईटेक और लो साउंड वेपन है जिसे त्रिका इन शॉर्ट बुलाया गया है और इसकी फुल फॉर्म होगी त्रिची कार्बाइन। ये मिनी वर्जन है किसका? त्रिची जो असॉल्ट राइफल है उसका, जिसे हम टार बुलाते हैं। इसे अनवेल किया गया है जो हमारे जनरल जनरल मैनेजर हैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्री तिरुचिरापल्ली के संजय द्विवेदी, उनके द्वारा। हमारा पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी स्टेट है जिसने अनवेल किया है इंडिया का पहला earthquake mobile app? Uttar Pradesh, Uttarakhand, Himachal Pradesh या मध्य प्रदेश? हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, उत्तराखंड ने लॉन्च किया है इसे। उत्तराखंड चीफ मिनिस्टर जो पुष्कर सिंह धामी हैं, उन्होंने लॉन्च किया है इस तरह का पहला earthquake early warning mobile app, जिसे नाम दिया गया है उत्तराखंड भूकंप अलर्ट। इस ऐप को डेवलप किया गया है आईआईटी रुड़की के द्वारा और किसके साथ मिलकर? Uttarakhand state disaster management authority के साथ मिलकर। इनिशियली इस ऐप को लॉन्च किया गया था एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में, कहाँ पे? गढ़वाल रीजन के अंदर, और उसके बाद में इसे उत्तराखंड के अंदर पूरे एक्सटेंड कर दिया गया उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा। उत्तराखंड भूकंप अलर्ट ऐप है, ये इंडिया की पहली अर्थक्वेक अर्ली वार्निंग ऐप है जिसे जो नोटिफाई करेगी लोगों को, अर्थक्वेक अलर्ट्स भेजेगी और अर्थक्वेक अर्ली वार्निंग मोबाइल ऐप डिटेक्ट कर सकती है ऑनसेट जो अर्थक्वेक का है उसके बारे में और इशू कर सकती है वार्निंग उसके बारे में, अर्थक्वेक आने के बारे में, और जो नेबरहुड और एक्सपेक्टेड टाइम है उसका आने का वो भी बता सकती है और कितनी इंटेंसिटी हो रहेगी उसकी उस लोकेशन के ऊपर, ताकि लोगों की जान माल को बचाया जा सके। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है इंडिया और कौन सी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इसने 250 मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है सेफ और रेजिलेंट डैम जिसे साइन किया है। हमारे ऑप्शन है World Bank, International Monetary Fund या फिर UNDP United Nation Development Programme या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, इसका आंसर है वर्ल्ड बैंक। इसके बारे में देख लेते हैं। वर्ल्ड बैंक ने अप्रूव किया है two fifty dollar, two fifty million dollar इस प्रोजेक्ट के लिए, ताकि इंडिया के अंदर लॉन्ग टर्म जो डैम है उनकी सेफ्टी के लिए प्रोग्राम बनाया जा सके, इंप्रूव किया जा सके उनकी सेफ्टी को और उनकी परफॉर्मेंस को बढ़ाया जा सके। ये सेकंड डैम रिहेबिलिटेशन और इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट है जिसे ड्रिप टू अभी नाम दिया गया है। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ड्रिप टू ये प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड है, तो आप इस तरह से भी तैयार रखिएगा इस क्वेश्चन को। इसके अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और वर्ल्ड बैंक है इन दोनों ने साथ में मिलकर काम किया और इसके साथ साथ कौन कौन काम करेंगे, सेंट्रल वाटर कमीशन। इस प्रोजेक्ट के अंदर जो दस और स्टेट हैं जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसे गवर्नमेंट रिप्रेजेंट कर रही है और ये प्रोजेक्ट है इंप्लीमेंट किया जाएगा नेशनल लेवल के ऊपर सेंट्रल वाटर कमीशन के द्वारा। आपको पता ही होगा कि हमारे देश के अंदर काफ़ी सारे डैम्स हैं, वो काफ़ी सारे पचास पचास साल से भी पुराने हैं, सो उन्हें ठीक करने की ज़रूरत है और उनको उनकी सेफ्टी बनाए रखने के लिए हमें काफ़ी ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। तो उसी के ध्यान में रखते हुए इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है। इसके अंदर अप्रोक्सीमेटली वन ट्वेंटी डैम्स हैं जिनको अंडरटेक किया गया है। छत्तीसगढ़, गुजरात, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, उड़ीसा, राजस्थान, तमिलनाडु और बाकी सारे स्टेट्स हैं और एजेंसीज हैं वो भी इसके अंदर ऐड किए जाएंगे इसके इम्प्लीमेंटेशन के दौरान। फिर अगला क्वेश्चन है यूटेलसैट क्वांटम, ये कंसिडर करना है इसके बारे में। ये एक सैटेलाइट है, ये जॉइंट इनिशिएटिव है नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी का और ये वर्ल्ड की पहली कमर्शियल रीप्रोग्रामेबल सैटेलाइट है स्पेस के अंदर। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, क्योंकि इसके अंदर करेक्ट पूछा गया है और स्टेटमेंट जो सेकंड है वही करेक्ट है, फर्स्ट है वो इनकरेक्ट है बिकॉज इसके अंदर नासा का कोई पार्ट नहीं है। इसमें यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, वो ब्रिटिश की जो कंपनीज हैं उनके साथ में मिलकर ये इसे लॉन्च कर रही है। इसके बारे में देख लेते हैं। यूरोपियन स्पेस एजेंसी लॉन्च करने जा रही है यूटेलसैट क्वांटम को। ये वर्ल्ड का फर्स्ट कमर्शियल रीप्रोग्रामेबल सैटेलाइट है स्पेस के अंदर और इसे लॉन्च किया गया है रॉकेट एरिन फाइव रॉकेट के द्वारा फ्रेंच गुइनिया से। ये फुल्ली फ्लेक्सिबल सॉफ्टवेयर से लैस है। ये सैटेलाइट डेवलप की गई है किसके द्वारा? यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ में और इसके अंदर पार्टनर्स कौन है? यूटेलसैट, एयरबस, सेरी सैटेलाइट टेक्नोलॉजी। और ये रीप्रोग्रामेबल सैटेलाइट है जो कि अलाउ करेगी यूज़र को कि वो इसे रीपर्पज़ भी कर सकते हैं लॉन्च होने के बाद में ऑर्बिट के अंदर, और इसे रीप्रोग्राम किया जा सकता है रियल टाइम के अंदर और इसे चेंज किया जा सकता है इसके पर्पज़ को यूज़र के द्वारा। क्वांटम सैटेलाइट है, ये कैपेबल है कि वो रिस्पॉन्ड करे, जैसे कि हमने डिमांड चेंज किया उसी तरह ये डेटा को ट्रांसमिट करेगी और सिक्योर कम्युनिकेशन बनाए रखेगी कब तक, फिफ्टीन ईयर्स तक, जब तक कि इसका लाइफ स्पैन है, मतलब कि ये इतने साल तक काम करने वाली है। कहाँ तक कवर करेगी एरिया को, ये वेस्ट अफ्रीका से लेकर एशिया तक के एरिया को कवर करेगी। और ये सैटेलाइट है, ये फिफ्टीन ईयर्स तक जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर रहेगी और उसके बाद में ये सेफली प्लेस कर दी जाएगी ग्रेवयार्ड ऑर्बिट के अंदर, ताकि अवॉइड किया जा सके कि इसकी वजह से किसी भी और सैटेलाइट को कोई नुकसान ना हो। यूटेलसैट क्वांटम यूके का एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है जिसके अंदर मोस्टली जो सैटेलाइट्स हैं वो डेवलप की गई हैं ब्रिटिश इंडस्ट्रीज़ के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा पद्म सचदेवा, ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिली है, इनके बारे में बताना है ये क्या है। ये एक भरतनाट्यम डांसर हैं, डोगरी लैंग्वेज की ऑथर हैं, फेमस जर्नलिस्ट है बांग्लादेश की, या फिर बैडमिंटन प्लेयर हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, ये डोगरी लैंग्वेज की ऑथर हैं। पद्मश्री ये हमारे देश का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। फर्स्ट है वो भारत रत्न है, उसके बाद में पद्म विभूषण आता है, फिर पद्म भूषण आता है और उसके बाद में पद्मश्री आता है। ये सच, पद्म सचदेवा ये एक फर्स्ट मॉडर्न वुमन है जो कि पोइट है डोगरी लैंग्वेज के अंदर, जिनकी रिसेंटली डेथ हो गई थी, इस वजह से ये न्यूज़ में आई है। इन्हें पद्मश्री मिला था 2001 के अंदर और उसके बाद में इन्हें कबीर सम्मान भी दिया गया है 2007-8 के अंदर मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। इन्होंने काफ़ी सारी बुक्स हैं जिन्हें ऑथर किया है डोगरी और हिंदी लैंग्वेज के अंदर, और इनकी पोएट्री कलेक्शन के अंदर मेरी कविता मेरे गीत ये भी हैं, जिसने साहित्य अकेडमी अवार्ड पाया था 1971 के अंदर। फिर अगला क्वेश्चन है, इन सभी स्टेटमेंट को कंसिडर करना है किसके रेफरेंस में, airport airport economic regulatory authority of India, इसके अंदर जो अमेंडमेंट की जा रही है वो अमेंडमेंट बिल 2021, उसके बारे में बताना है। इसे ये किसे अमेंड करेगा, airport economic regulatory authority of India act 2008 को। इसके अंदर रेगुलेट किए जाएंगे, इसके अंदर टैरिफ्स और जो अदर चार्जेस हैं, जैसे कि एयरपोर्ट के ऊपर जो डेवलपमेंट की जो फीस लगती है वो, जिसके अंदर इंडिया के मेजर एयरपोर्ट को इंक्लूड किया गया है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों है, फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, बिकॉज दोनों की दोनों स्टेटमेंट वो करेक्ट हैं। इसके बारे में देख लेते हैं। राज्यसभा के अंदर airport economic regulatory authority of India bill 2021 approve हो गया है और इसके बाद में ये दोनों ही हाउसेस से अप्रूव हुआ है। पहले लोकसभा के अंदर लाया गया था तो पहले लोकसभा के अंदर अप्रूव हुआ था और अब राज्यसभा के अंदर अप्रूव हो गया है। इसके अंदर अमेंड किया जाएगा airport economic regulatory authority of India act 2008 को, उसके अंदर एस्टेब्लिश किया गया था एयरपोर्ट इकोनॉमिक रेगुलेटरी अथॉरिटी, जिसे हम ए ई आर ए बुलाते हैं। इसके अंदर मेजर एयरपोर्ट को शामिल किया गया है। 2008 के एक्ट के अंदर मेजर एयरपोर्ट उन्हें माना गया है जिसके अंदर एनुअल पैसेंजर ट्रैफिक है वो थर्टी फाइव लाख हो, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो डेजिग्नेट कर रही है एयरपोर्ट के अंदर जो मेजर एयरपोर्ट है उन्हें नोटिफिकेशन के द्वारा नोटिफाई किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है ऑपरेशन फ्रीडम सेंटिनेंटल, ये किससे रिलेटेड है, कौन सी कंट्री से? इसराइल से, अफगानिस्तान से, सीरिया से, म्यांमार से। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, ये अफगानिस्तान से रिलेटेड है।
यहाँ पे आप लोकेशन देख सकते हैं, ये हमारा प्यारा भारत है। यहाँ से आप देख सकते हैं ये एरिया है, ये अफगानिस्तान को टच करता है और ये फिलहाल पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, पीओके है। यूएनएससी के अंदर डिक्लेयर किया गया है कि यूएनएससी खिलाफ है रिस्टोरेशन जिसमें इस्लामिक एमिरेट का अफगानिस्तान के अंदर, मतलब कि जो टेररिस्ट है तालिबान वगैरह हैं उसके खिलाफ है ये। और इसके अंदर जो ऑन गोइंग वॉर है वो स्टार्ट हुई थी यूनाइटेड स्टेट्स का के इन्वेजन के बाद में अफगानिस्तान के अंदर। यूनाइटेड स्टेट्स और उसके जो अलाइज हैं उन्होंने सक्सेसफुली ड्रॉ किया है तालिबान को और जो डिनाई किया था अलकायदा का कोई भी सेफ बेस ऑपरेशन होने की होने से अफगानिस्तान के अंदर। इसके इनिशियल ऑब्जेक्टिव्स कंप्लीट होने के बाद में कोएलिशन जो 40 कंट्रीज़ के साथ में उसने फॉर्म किया था सिक्योरिटी मिशन को अफगानिस्तान के अंदर, जिसे नाम दिया गया था international security assistance force. US ने, ने इसका कोड नेम रखा था ऑपरेशन इंडोरिंग फ्रीडम, जिसे 2001 से 2014 के अंदर चलाया गया था। और उसके बाद में 2015 से लेकर अब तक चलने वाला जो ऑपरेशन उसे नाम दिया गया था ऑपरेशन फ्रीडम सेंटिनेंटल। तो आपसे इस ऑपरेशन के बारे में पूछ सकते हैं और ये इसका आगे वर्जन है ऑपरेशन फ्रीडम सेंटिनेंटल, तो इसके बारे में पूछ सकते हैं। ऑपरेशन फ्रीडम सेंटिनेंटल इसका ऑफिशियली नाम दिया गया था यूएस गवर्नमेंट के द्वारा मिशन को सक्सीड करने के लिए, जो ऑपरेशन एंडोरिंग फ्रीडम है, यही मैंने आपको पहले बताया। ये कंटिन्यू इसके इसके अंदर कंटिन्यूशन की हुई थी ग्लोबल वॉर है टेररिज्म के खिलाफ। ऑपरेशन फ्रीडम सेंटिनेंटल इसके अंदर एक्सपेक्ट किया गया है कि thirty first of August twenty twenty one को ख़त्म हो जाएगा। ट्वेंटी एनिवर्सरी होगी जो नाइन इलेवन का अटैक हुआ था, जिसके अंदर एक बिल्डिंग के अंदर से एरोप्लेन निकाल दिया गया था, तो उसे उसे नाइन इलेवन का अटैक बुलाया जाता है। और इस दिन इसे ख़त्म किया जाएगा और ऑफिशियली एंड किया जाएगा अफगानिस्तान के अंदर war United States of America की। ये लॉन्गेस्ट वॉर है हिस्ट्री के अंदर। आईएससी विक्रांत ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिले हैं। ये क्या है ये बताना है हमें। ये इंडिया का फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है, जो कि बन रहा है अभी। ये न्यूक्लियर पावर आइस ब्रेकर है या फिर स्टीलथ डिस्ट्रॉयर है या फिर ये न्यूक्लियर पावर सबमरीन है। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए। ये इंडिया का फर्स्ट इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसे बनाया जा रहा है currently. Prime minister Narendra Modi ने कॉन्ग्रेचुलेट किया इंडियन नेवी को और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड को मेड इन सी के लिए, जो कि बनाया जा रहा है इंडिया का फर्स्ट इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसे नाम दिया गया है आईएसी विक्रांत। आईएसी विक्रांत बनाने के साथ साथ इंडिया है वो प्रवेश कर जाएगा वर्ल्ड की कुछ ऐसी कंट्रीज़ के अंदर, एक ऐसा ग्रुप है जिसमें जिनके पास कैपेबिलिटी है कि उनके पास इंडिजिनियसली डिज़ाइन और बिल्ट एयरक्राफ्ट कैरियर है। विक्रांत का नेम दिया गया है मैजेस्टिक क्लासिक एयरक्राफ्ट कैरियर के नाम पे, जिसे ऑपरेट किया गया था इंडियन नेवी के द्वारा 1961 से 1997 के अंदर।
I S C one ये डिज़ाइन किया गया है Indian Navy Directorate of Naval Design के द्वारा और इसके साथ में इसे जाएगा कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। पब्लिक सेक्टर शिपयार्ड है मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंदर। ये फर्स्ट एयरक्राफ्ट करियर है जो है और इंडिया के अंदर ही बनाया जाएगा। ये एयरक्राफ्ट करियर है, ये ये मोस्ट पोटेंट मरीन एसेट है इंडिया के इंडिया के लिए और ये इन्हेंस करेगा नेवी की कैपेबिलिटी ट्रैवल करने की, जिसके होम सोर्स से और एयर डोमिनेंस से ऑपरेशंस तक। इंडिया का अर्ली अर्ली एयरक्राफ्ट करियर है वो कहाँ से बंद कराते थे, या तो ब्रिटिश होते थे या फिर रशियन से होते थे। I N S Vikramaditya है, ये करंटली नेवी के अंदर काम कर रहा है। ये एयरक्राफ्ट करियर है, ये कमीशन हुआ था 2013 के अंदर सोवियत रशियन कंट्री का जो के अंदर जो टू अर्ली कैरियर्स थे I N S Vikrant और I N S Virat, ये ओरिजिनली ब्रिटिश के द्वारा बनाए गए थे। इन्हें कमीशन किया गया था 1961 और 1987 के अंदर। मालपे एक नेचुरल पोर्ट है जो कि रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला। ये कहाँ पे लोकेटेड है? केरला के अंदर, कर्नाटका के अंदर, वेस्ट बंगाल के अंदर, तमिलनाडु के अंदर। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, ये कर्नाटका के अंदर लोकेटेड। रिसेंटली क्या हुआ है, जो लीज होल्डर है मालपे बीच टूरिज्म के लिए, जो कि उडुपी डिस्ट्रिक्ट जो कि उडुपी डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है, उन्होंने वहाँ पे क्या करा है, सेफ सेफ्टी नेट्स लगाए हैं और साथ ही साथ रेड फ्लैग भी लगाए हैं बीच के साथ साथ, और ये एक किलोमीटर के दायरे के अंदर लगाए गए हैं। और एडमिनिस्ट्रेशन ने वार्निंग भी दी है टूरिस्ट को कि वो इसके अंदर जो अरेबियन सी है उसके अंदर नहीं जाएंगे। ये स्टेप क्यों लिया गया है? क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा केसेस निकल कर आ रहे हैं लोगों के डूबने की, टूरिस्ट के डूबने की, इस वजह से ये मना किया गया है और ये सब काम किया गया है। और ये जो लोकेटेड है मालपे रिवर के ऊपर है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है और मेजर फिशिंग हार्बर भी है कर्नाटका कोस्ट के ऊपर। मालपे एक टाउन है जिसके अंदर जो लार्जली सेटलमेंट है वो किसकी है, मोगावीरा फिशरमैन कम्युनिटी के हैं और ये हब है मोगावीरा, बालिविया और मुस्लिम पॉपुलेशन का। मालपे एक एनिसेंट सी पोर्ट है और हार्बर भी है जिसके थ्रू तालुवाज और जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो ट्रेड करते थे। मालपे फर्स्टली ये सबसे पहली बार सेकेंड सेंचुरी के अंदर मेंशन किया गया था सीई के द्वारा, जो ग्रीक के जोग्राफर पटोलमी थे। फिर अगला क्वेश्चन कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट्स को समग्र शिक्षा स्कीम के अंदर। हमारी पहले स्टेटमेंट है cabinet committee on economic affairs ने रिसेंटली अप्रूव किया है, इसका कंटिन्यूएशन किया जाएगा समग्र शिक्षा अभियान का अगले पाँच साल के लिए। ये स्कीम है, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है बताएं। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, बिकॉज दोनों की दोनों स्टेटमेंट वो करेक्ट है। कैबिनेट कमेटी ने इसे पाँच साल के लिए बढ़ा दिया है और ये कब तक चलेगी? अब दो हज़ार इक्कीस बाईस से लेकर दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक ये चलेगी। सेंटर है वो प्ले करेगा इसके अंदर एक रोल, जिसके अंदर जो स्टूडेंट्स हैं उनको राइट दिया जाएगा, उनका राइट टू एजुकेशन, और इसके अंदर कैश ट्रांसफ़र किया जाएगा ताकि उनको रिवैम्प किया जा सके। समग्र शिक्षा स्कीम है ये इंटीग्रेट करती है स्कीम इसके अंदर एजुकेशन कवर दिया जाता है एंटायर गवर्नमेंट को एट्थ क्लास तक के बच्चों के लिए। और ये स्कीम है इसके अंदर 11.6 गवर्नमेंट और जो गवर्नमेंट के द्वारा एड किए गए स्कूल्स इंक्लूड है 50 करोड़ स्टूडेंट्स और 57 लाख टीचर्स इंक्लूडेड हैं। इसके अंदर लगभग से हर स्टेट के अंदर जो गवर्नमेंट का शेयर है वो 60 और जो स्टेट्स का शेयर है वो 40 रहेगा। इसके अंदर मेजर इंटरवेंशन है वो क्या क्या है, इसका पर्पज़ क्या है, यूनिवर्सल एक्सेस प्रोवाइड करवाने चाहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के अंदर और रिटेंशन के अंदर। फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमेरेसी सिखाई जाएगी, डिजिटल इनिशिएटिव्स दिए जाएंगे, वोकेशनल एजुकेशन दी जाएगी, स्पोर्ट्स और फिजिकल एजुकेशन भी दिया जाएगा और साथ ही साथ स्ट्रेंथन की जाएगी टीचर्स की एजुकेशन और ट्रेनिंग भी। फिर अगला क्वेश्चन है, कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट्स को किसके रेफरेंस में न्यूक्लियर पावर के बारे में बताना है। न्यूक्लियर पावर का शेयर है वो टोटल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के अंदर 3.1% है 2020-21 के लिए। सेकंड स्टेटमेंट है, न्यूक्लियर पावर की जो कैपेसिटी है वो एक्सपेक्ट की जा रही है कि वो 2031 तक बढ़कर 22,480 हो जाएगी, जो कि करंटली 6,780 मेगावाट है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट हमें बताना है। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा डी, बिकॉज दोनों की दोनों स्टेटमेंट वो करेक्ट हैं और इसके अंदर इनकरेक्ट पूछा गया है। Union minister for science and technology ने इन्फॉर्म किया है लोकसभा के अंदर कि जो हमारी न्यूक्लियर पावर है वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के अंदर 3.1% कंट्रीब्यूट करती है 2020-21 के अंदर। ज़्यादा से ज़्यादा न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाने से हम प्लान कर सकते हैं कि फ्यूचर के अंदर हमारी जो न्यूक्लियर पावर कैपेसिटी है उसको 1480 मेगावाट तक ले जाया जा सकता है 2031 तक, और करंटली ये 6780 मेगावाट है। यहाँ पे प्रेजेंटली 22 रिएक्टर्स हैं जिनकी कैपेसिटी 6780 मेगावाट है। एक रिएक्टर जिसका नाम है के डबल पी थ्री, इसके लिए की कैपेसिटी 700 मेगावाट है, जो कि कनेक्टेड किया गया है ग्रिड के द्वारा जनवरी 10 2021 को। 10 न्यूक्लियर पावर रिएक्टर्स हैं जिनकी कैपेसिटी 8000 मेगावाट कैपेसिटी, जिसके अंदर 500 मेगावाट पी एफ बी आर हैं, जिसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड के द्वारा। एडिशनली गवर्नमेंट है वो अकॉर्डिंग कर रही है कि वो एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा अप्रूव करेगी financial section 10 indigenous pressurised heavy water reactors को, जिनकी कैपेसिटी होगी 700 मेगावाट, जो बनाए जाएंगे फ्लीट मोड के अंदर। फिर अगला क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको देना है, बांदीपुर टाइगर रिजर्व जो रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है, ये कौन से स्टेट के अंदर लोकेटेड है? कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु या फिर उत्तर प्रदेश? इसका आंसर आपको देना है कमेंट सेक्शन के अंदर। So this it for today. Thank you for listening. Don't forget to like, share and subscribe. Also provide your suggestions to improve. जय हिंद, जय भारत।